मैं एक बहुत ही गरीब खानदान से थी। मेरा पति दिहाड़ी नौकरी करता, इसी से घर चला लेते थे। एक दिन मैं खाना लेकर पति के काम की जगह जा रही थी कि अचानक मैंने देखा एक औरत बस से निकली और सड़क पर आते ही वो दर्द से तड़पने लगी। मैं मदद के लिए उसके पास गई। उसकी डिलीवरी का समय हो चुका था। वो दर्द से कराह रही थी। मैं उस औरत को पकड़कर पास ही के खंडर में ले आई। कुछ देर बाद उस औरत ने एक बच्चे को जन्म दिया। मैंने सोचा बच्चे को बेचकर खूब पैसे कमा लूँगी, इसीलिए मैंने उस औरत को वहीं छोड़ दिया और बच्चे को जल्दी से अपनी चादर में छुपाया और वहाँ से बाहर आ गई। और थोड़ी दूर अपने घर पर आकर जब मैंने चादर हटाकर देखा तो आंखें फटी की फटी रह गई और मेरी चीख निकल गई, क्योंकि मेरी गोद में तो अजीबोगरीब। मेरा नाम कमला है। मैं एक बहुत ही गरीब खानदान से थी। मेरा पति दिहाड़ी पर जाता, जो पैसे मिलते उसी से घर चलाते थे। पर अब ऐसी ही ज़िंदगी में तंग आ गई थी। दिहाड़ी पर पैसे इतने कम मिलते कि मुश्किल से दो वक्त की रोटी का इंतज़ाम हो पाता। मेरा पति दिन भर का थका हारा घर लौटता तो बिस्तर पर औंधे मुंह लेटते ही सो जाता था। उसे ऐसे देखते ही मेरा पारा चढ़ जाता। मैं अपनी झोपड़ी से बर्तन उठाकर फेंकने लग जाती और अपने पति से झगड़ा करने लग जाती कि तू कोई ढंग की नौकरी क्यों नहीं ढूंढते जिसमें ज़्यादा पैसे हों, इतने से पैसे में गुजारा करना कितना मुश्किल है। मेरी बात सुनकर वो मुझे ही सुना देता कि तुझे तो घर बैठे मस्त रहने की आदत हो गई है, तू भी कुछ काम कर ले, दो पैसे कमा ला, या सिर्फ मैं ही दिन भर मेहनत करूँ और तू बस मुफ्त की रोटियाँ तोड़े। इतना कहकर वो झोपड़ी से बाहर निकल जाता और मैं ज़मीन पर बैठकर वही रूखा सूखा खाना खाती। ज़िंदगी यूं ही गुजर रही थी जब एक बहुत ही अजीब हादसा मेरी ज़िंदगी में हुआ। मैं एक दिन रूटीन के अनुसार खाना लेकर पति के काम की जगह जा रही थी कि अचानक मैंने देखा एक औरत बस से निकली और सड़क पर आते ही वो दर्द से तड़पने लगी। मैं फ़ौरन दौड़कर मदद के लिए उसके पास गई तो मुझे हाथ जोड़कर विनती करने लगी कि दीदी प्लीज़ मेरी मदद करो, मेरी डिलीवरी का समय हो चुका है। वो दर्द से तड़प रही थी। मैं उस औरत को पकड़कर पास ही के खंडर में ले आई। कुछ देर बाद उस औरत ने बच्चे को जन्म दिया तो मैं लालच में आ गई। मैंने सोचा बच्चे को बेचकर खूब पैसे कमा लूँगी, इसीलिए मैंने उस औरत को वहीं छोड़ दिया और बच्चे को जल्दी से अपनी चादर में छुपाया और वहाँ से भाग आई। मुझे नहीं मालूम था कि वो औरत दोबारा मिलेगी भी या नहीं। फिर कुछ ऐसा हुआ जिसमें मेरी सारी ज़िंदगी बदल कर रख दी। अपनी झोपड़ी में आकर मैंने जब चादर हटाकर बच्चा देखा तो मेरी गोद में अजीबोगरीब बच्चा रो रहा था। मैंने उस बच्चे को देखा तो डर के मारे चीख पड़ी। मेरा पति जल्दी से भागता हुआ मेरे पास आया, बोला ये क्या है? मगर जब उसने मेरी गोद में पड़े हुए बच्चे को देखा तो उसकी भी चीख निकल गई। कहने लगा कि ये क्या उठा कर लाई हो। मैंने अपने पति को खामोश रहने का इशारा किया और मैंने सोचा ऐसे बच्चे को कौन खरीदेगा, इसीलिए उस बच्चे को चादर में छुपाकर झोपड़ियों के पीछे की तरफ बने कूड़े के ढेर की तरफ चली आई और उस अजीबोगरीब बच्चे को फेंक आई। मेरा पति मेरी हरकत खामोशी से देख रहा था। फिर मैं घर के काम करके अपने दिमाग से उस बच्चे के ख्याल को झटकने की कोशिश करने लगी।
तभी कुत्ते बाहर ज़ोर ज़ोर से भौंक रहे थे। कुत्तों की भौंकने की आवाज़ से मेरा ज़मीर मुझे अंदर से कचोट रहा था कि कुछ ही देर में वो कुत्ते उस बच्चे को चीर फाड़ डालेंगे। मैं बहुत बेचैनी से लेटी हुई थी जब मेरा पति बोला, कमला हम गरीब लोग हैं, हम भला कब इतने जालिम हो गए कि लोगों के बच्चे छीनकर कुत्तों के सामने फेंक आए। उनकी बातें सुनकर मेरी रूह कांप उठी। मैं जल्दी से चटाई से उठी और बड़ा सा डंडा उठाकर बाहर की तरफ भागी। उसके साथ मेरे पति भी मेरे पीछे पीछे आए। हम जल्दी से बच्चे को उठा लाए। भगवान की कृपा थी कि वो बच्चा बिल्कुल ठीक था, उससे अब तक कोई खरोच भी नहीं आई थी। मैं उस बच्चे को चूमने लगी और मोटे से कपड़े में लपेटकर अपने साथ लिटा लिया। वो भूख की वजह से रोने लगा था। वो बच्चा बहुत कमज़ोर सा था। उसके माथे पर एक बड़ी सी गांठ हो गई थी। उसका बड़ा सा सिर था, आंखें अंदर थी जैसे खोखली हो गई थी। उसके मुंह और नाक में भी एक बड़ा सा होल था। मेरा पति उस बच्चे को देखकर हंस पड़ा था। कमला, तुझे पूरी दुनिया में यही बच्चा चुराने को मिला था। मैं खामोश रही। एक हफ्ते में मैंने इस बच्चे की खूब देखभाल की, फिर जाकर वो थोड़ा ठीक हुआ। हमेशा की तरह मैं बच्चे को लेकर पति को खाना देने निकली। रास्ते में ट्रैफिक चालू होने के कारण मैं सड़क के किनारे रुक गई। तभी पास की कार में बैठे इंसान ने मेरी तरफ पैसे बढ़ाए। मैं हैरान होकर उसे देखने लगी, पर इतने पैसे देखकर मैंने तुरंत अपना हाथ आगे बढ़ाया। फिर मैं ज़रा सोच में पड़ गई कि शायद इस बच्चे की हालत पर तरस खाकर उस आदमी ने मुझे भीख दी होगी। फिर ऐसे ही मैंने दो तीन और गाड़ियों से भीख मांगकर देखा तो लोग तुरंत पैसे देने को तैयार हो रहे थे। मैं बहुत खुश हो गई थी। मैंने सोचा मैं तो इससे बेचने वाली थी, पर इस बच्चे की वजह से मेरी कुछ समय में ही इतनी कमाई हो गई जितना मेरा पति पूरा दिन कड़ी मेहनत करके कमाता है। मैं मन ही मन बहुत खुश हो गई थी, पर मैंने अपने पति से कुछ नहीं कहा और लगातार दो दिन मैं इस बच्चे को लेकर सिग्नल पर भीख मांगने लगी। आज का समाज एक ऐसा समाज है जो ऐसे बच्चों को देखकर डर जाता है। दो दिन में ही मेरी कमाई चार गुना से भी ज़्यादा हो गई थी। मैंने इस बच्चे का नाम भागेश रखा, क्योंकि ये बच्चा हमारा भाग्य बदलने के लिए आया था। वो हमारे लिए बहुत ही लकी था। मेरी कमाई मेरे पति से दुगनी हो गई। मैंने अपने पति को ये बात बता दी कि मैं इसे लेकर भीख मांगने जाती हूँ। मेरी बात सुनकर वो खामोश हो गया। फिर जब मैंने उसे अपनी कमाई दिखाई तो उसकी आंखें खुशी से चमक गई। अब मुझे बस यही डर है कि इस बच्चे की असली माँ मुझे देख ना ले, वो मुझसे बच्चा छीन लेगी और मुझे जेल करवा देगी। मुझे क्या मालूम था कि कुदरत ने उस बच्चे के लिए कुछ और ही सोच रखा था। डर के मारे मैंने अपने पति से कहकर शहर बदल लिया। हमने दूसरी जगह फ़कीरों की झोपड़ी के पास अपनी झोपड़ी बना ली। जल्दी ही हम लोग नए लोगों में घुल मिल गए। वहाँ की औरतें भागेश को देखकर अजीब सा मुंह बनाती थी और ऐसे व्यवहार से मेरा दिल दुख जाता था। मैं भागेश का बहुत ध्यान रखती थी, उसे अपने बच्चे की तरह पालती थी और कोई जब मेरे बच्चे को इस तरह घिनौनी नज़रों से देखता था तो मुझे बहुत गुस्सा आता था।
फिर एक ऐसी औरत थी जो मेरे भाग्येश के बारे में कोई गंदी बात नहीं करती थी। उसका नाम श्रुति था। वो अपनी बूढ़ी माँ के साथ अपनी झोपड़ी में रहती थी। श्रुति मेरे पास आकर बैठ जाती, भाग्येश के बारे में ढेर सारे सवाल पूछती थी। मुझे श्रुति पर शक हो गया था कि वो एक बड़ी लालची औरत है। शायद मेरी दुगनी आमदनी देखकर उसकी आंखें फटने लगी थी। मैंने अपने पति से अपने डर का इजहार किया तो वह बड़ी देर तक हंसता रहा। बोला, तू तो ऐसे कह रही है जैसे ये कोई सोने की खान हो। मैंने कहा, सोने की खान की बात नहीं है, भाग्येश मेरा बच्चा है, मैंने माँ बनकर उसको पाला है और मैं अपने बच्चे से अब दूर नहीं रह सकती। मैंने एक दिन श्रुति को बताया कि मेरा भाग्येश मुझसे ज़्यादा लगाव रखता है, ये तो मेरे अलावा किसी के साथ रह भी नहीं सकता, किसी के हाथ का कुछ खाता भी नहीं है। भगवान ना करे अगर ये मुझसे बिछड़ गया तो मेरे बिना ये तो मर ही जाएगा। मेरी बात सुनकर श्रुति चुप हो गई। श्रुति से मुझे बड़ा डर महसूस होता था। मेरे दिल में यही बात आती थी कि ज़रूर श्रुति मेरे बच्चे के पीछे पड़ी है और ये भाग्येश को मुझसे छीन कर ले जाएगी, इसीलिए मैं उसको डराने के लिए ऐसी बातें करती रहती थी। धीरे धीरे श्रुति का व्यवहार मेरे और भाग्येश के साथ और नॉर्मल होने लगा था। धीरे धीरे मुझे श्रुति पर भरोसा होने लगा था कि वो बस भाग्येश से प्यार करती है। एक दिन मैंने श्रुति से पूछा कि उसे भाग्येश से इतना लगाव क्यों है, तो उसने बताया कि पैसे की खातिर वो अपने बच्चे को बेच दिया करती है। मुझे पैसे तो मिल जाते मगर मेरा बच्चा मेरे पास नहीं रहता। वो बच्चा तो उन्हीं लोगों का हो जाता है जिन्होंने मुझे ढेर सारे पैसे देने थे, इसीलिए तो मैं तुम्हारे भाग्येश से बहुत प्यार करती हूँ। मैं हैरत से श्रुति की तरफ देख रही थी। मैं बोली, ये क्या बात हुई, तो मुझे खुलकर सारी बात बताओ। वो बोली, फिर कभी बताऊंगी, और रोती हुई मेरी झोपड़ी से निकल गई थी। मुझे श्रुति अब थोड़ी थोड़ी ठीक लगने लगी। मुझे फिर से भीख मांगने जाना था, जबकि श्रुति घर पर ही थी। मैंने भाग्येश को उसके हवाले करके कहा, आज के दिन इसका तुम ख्याल रख लो, मैं शाम को जल्दी लौटने की कोशिश करूंगी। श्रुति ने बड़ी खुशी खुशी भाग्येश को थाम लिया। मैं निश्चित होकर भीख मांगने चली गई, मगर शाम को जब अपनी झोपड़ी के अंदर जाकर मैंने देखा तो वहाँ भाग्येश नहीं था और ना ही श्रुति थी। मेरे तो पैरों तले ज़मीन निकल गई। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि अब मैं क्या करूँ। श्रुति को ढूंढने के लिए मैं इधर उधर भटकने लगी और भाग्येश को आवाज़ लगाने लगी, लेकिन बहुत ज़्यादा समय हो गया था और जब मुझे श्रुति नहीं मिली तो मैंने रोना शुरू कर दिया। तभी अचानक मुझे भाग्येश के रोने की आवाज़ आने लगी। मैंने तुरंत उसकी आवाज़ की तरफ दौड़ लगा दी। श्रुति भाग्येश को गोद में उठाए हुए वापस आ रही थी। बोली, ये लो तुम्हारा बेटा बहुत ही तंग करता है, इसको तो अपने माँ के साथ जगह जगह घूमने की आदत हो गई है, ये तो आज सारा दिन रोता ही रहा। मैंने जल्दी से भाग्येश को गोद में उठा लिया और उसे चूमना शुरू कर दिया। श्रुति खामोशी से अपनी झोपड़ी में चली गई। मुझे याद आया कि मैंने श्रुति को धन्यवाद तो किया ही नहीं। मैं जैसे ही उसकी झोपड़ी के पास गई, मुझे सिसकियों की आवाज़ आने लगी। मैं जल्दी से झोपड़ी का पर्दा उठाकर अंदर दाखिल हो गई। मैंने श्रुति को कहा, तुम्हें अपनी दास्तान मुझे सुनानी ही होगी। तुम्हारे आंसुओं के पीछे एक बहुत ही बड़ी दुख भरी कहानी छुपी हुई है।
फिर तुम्हारे बच्चे के साथ क्या हुआ था मुझे बताओ। श्रुति बोली, हम भी गरीब हैं, भीख मांग कर दो वक्त की रोटी मिल जाती है तो खा लेते हैं, मगर मेरे छोटे भाई को बीमारी आ गई तो फिर उसका इलाज नहीं करवा सकते थे। मेरे भाई को कैंसर हो गया था, मेरे पापा भी इस दुनिया में नहीं थे, हमारे पास इलाज के पैसे नहीं थे। फिर एक दिन मेरी माँ मुझसे कहने लगी, श्रुति भगवान ने हमारी मदद के लिए तुम्हें चुन लिया है, तुम अपने भाई का इलाज करवाओगी। मैंने पूछा, आप क्या कह रही हो? माँ ने कहा, आज मैं एक दरवाजे पर भीख मांगने गई तो वहाँ वो मैडम जी मुझसे कहने लगी कि उन्हें अपने पति की दूसरी शादी करवाने के लिए एक लड़की चाहिए। ऐसी लड़की चाहती है जो उन्हें पैसे के खातिर बच्चा पैदा करके दे दे और उनकी ज़िंदगी से हमेशा के लिए चली जाए। इस काम के लिए मालकिन हमें बहुत बड़ी रकम देने के लिए तैयार है। माँ ने मुझे कुर्बानी का बकरा बनाकर बड़ी मालकिन के हवाले कर दिया। मैं शादी करके हवेली चली गई। मालकिन बहुत ही खूबसूरत औरत थी, मगर वो बहुत ही घमंडी थी। मुझसे कहती, तुम्हें सिर्फ अपने पति का बच्चा पैदा करवाने के लिए लाई हूँ, जैसे ही तुम बच्चा पैदा कर दोगी अपने पैसे लेकर यहाँ से चली जाना, उसके बाद कभी मुड़कर बच्चे का नाम मत लेना। मैं जवान लड़की थी, मुझे भला बच्चों की क्या ज़रूरत। मैंने तो सिर्फ अपने भाई की खातिर इतनी बड़ी कुर्बानी दी थी। मेरी शादी मालिक से हो गई थी। उनकी उम्र चालीस पैंतालीस साल की लगभग थी। वो बहुत ही नरम दिल और प्यारे इंसान थे। पर मालकिन बहुत ही तेज़ थी। मालकिन मेरे साथ मालिक के सामने तो बहुत अच्छे से रहती, मगर जैसे ही मालिक घर से बाहर जाते तो मुझ पर हुक्म चलाने लग जाती, मुझे घर के काम करवाती और अपने जूते साफ करवाती। मैं खामोश रही। मालकिन की बातों में मुझे कोई दिलचस्पी नहीं थी। मैंने तो कभी अपनी हैसियत से ऊपर सोचा ही नहीं था। मुझे तो बस अपने पैसों से मतलब था, जो मेरे भाई के इलाज के लिए बहुत ज़रूरी थे। एक दिन मैंने मालिक को अपने प्रेग्नेंट होने की खुशखबरी सुनाई तो वो खुशी से फूले नहीं समाये। उन्होंने दुनिया की हर खुशी मेरे कदमों में लाकर रख दी, मुझे घर की महारानी बनाकर रखा। इन सारी बातों से मालकिन बहुत ज़्यादा जलती थी। उसको लगता था कि अब उनका पति उनसे छिन जाएगा। मेरे प्रेग्नेंट होने से मालकिन भी खुश थी। जब से मेरे प्रेगनेंसी की खबर सुनी थी वो दीवानी सी हो गई थी। वो चाहती थी कि मैं जल्द से जल्द बच्चा पैदा करूं और उसके पति को छोड़कर यहाँ से चली जाऊं। मेरा सातवां महीना शुरू हुआ तो वो मुझसे कहने लगी कि घर में पोछा लगाओ। कभी कहती है कि बार बार सीढ़ियों से चक्कर लगाओ, ऐसा करने से तुम्हारे शरीर की मांसपेशियां खुलेंगी और बच्चा करने में तुम्हें आसानी होगी। एक दिन बहुत ज़्यादा गर्मी थी, मैं घर में पोछा लगा रही थी, मुझे भूख भी लगी थी, मगर मालकिन का हुक्म था कि खाना तब मिलेगा जब तुम अपना काम पूरा कर लोगी। मैं एकदम चक्कर खाकर गिर गई। फिर मुझे नहीं पता कि मेरे साथ क्या हुआ। जब मेरी आँख खुली तो मैं अस्पताल के बेड पर पड़ी हुई थी। मेरे पास मालिक परेशान होकर बैठे थे। उनकी आंखों में आंसू थे। वो बोले, श्रुति ख्याल क्यों नहीं रखती हो? उनकी बात सुनकर मैं फूट फूट कर रो रही थी। मैंने उनसे कहा, मालिक मैं तो आपके घर में एक नौकरानी की हैसियत से आई हूँ ना, मैंने तो मालकिन का ही हर हुक्म माना है। मालकिन मुझसे काम करवाती है, वो मुझे खाना खाने को नहीं देती। मालकिन ने मुझसे कह रखा है कि मैं जैसे ही बच्चे को जन्म दे दूंगी वो मुझे इस घर से निकाल देंगी। वैसे तो मालकिन का कहना ठीक था, आखिर उन्होंने मुझे खरीदा ही तो था, फिर बच्चा जन्म देने के बाद मेरा घर में क्या हक है। लेकिन मेरी बातें सुनकर मालिक की आंखें खुली की खुली रह गई अगले दिन जब मैं अस्पताल से डिस्चार्ज होकर घर आई तो मुझे नौकरों के मुंह से पता चला कि मालिक ने घर आकर मालकिन की बहुत बेइज्जती की। उन्होंने पूछा था कि मालकिन ने श्रुति के साथ क्या व्यवहार रखा है। हम सब ने तो सच बोल दिया था। उसके बाद उन्होंने मालकिन को अपने कमरे से निकाल दिया और आपका सामान मालिक ने अपने बेडरूम में सेट कर लिया है। अब तो मैं बहुत ज़्यादा डर गई थी। मुझे मालकिन के गुस्से से डर लग रहा था। मैंने तो कभी ये सोचा नहीं था कि ये सब कुछ हो जाएगा। मैं बहुत डरी हुई थी कि न जाने आगे क्या होगा। मुझे विश्वास था कि मालकिन इस बात का बदला ज़रूर लेगी और फिर वही हुआ जिसका मुझे डर था। मालिक अपने बिजनेस के सिलसिले में दूसरे शहर गए हुए थे तो मालकिन मेरे सर पर आ धमकी, किसी तूफान की तरह मुझ पर चिल्ला रही थी। उन्होंने मेरी औकात मुझे याद दिलाने में एक मिनट नहीं लगाया। फिर मालकिन ने मुझे धक्के देकर घर से निकाल दिया। मैं दो दिन तक इधर उधर फिरती रही। भूख की वजह से और थकान की वजह से मेरी तबीयत बहुत ख़राब होने लगी थी। मेरी डिलीवरी का समय पास आ गया है। मैं घर आने के लिए बस में बैठी। जब बस से उतरी तो भरे बाजार में एक औरत से मैंने मदद मांगने लगी। वो औरत मुझे पास के खंडर में लेकर चली गई। उसने मेरी मदद की, पर जब मैंने बच्चे को जन्म दिया तो वो औरत मुझे वहीं छोड़कर मेरा बच्चा लेकर भाग गई। श्रुति की बात सुनते ही मेरी जान हलक में आ गई। मैं बोली, श्रुति क्या तुम जानती हो मैं कौन हूँ? श्रुति रोते हुए बोली, हाँ मैं जानती हूँ तुम कौन हो। तुम वही औरत हो जो मेरे बच्चे को लेकर भाग गई थी। मैंने तुम्हें हर जगह ढूंढा लेकिन तुम मुझे कहीं नहीं मिली, क्योंकि मैं गिरती पड़ती जब अपनी झोपड़ी में आई तो पता चला कि मालकिन ने अभी तक उन्हें एक रुपए भी नहीं दिए। तभी मेरे भाई का इलाज ना होने की वजह से मेरा भाई भी मर गया, माँ ही रह गई थी। मैंने जो बच्चे को जन्म दिया था, मैंने अपने बच्चे को देख लिया था। मुझे मालूम हो गया था कि मेरा बच्चा नॉर्मल बच्चा नहीं है। मुझे अपने बच्चे को बहुत चिंता थी, न जाने उसका कोई ख्याल रखता भी होगा या नहीं, लेकिन भगवान ने मेरा बच्चा खुद मेरे पास लाकर छोड़ दिया। तुम मेरी शक्ल शायद भूल गई थी, मगर कमला मैं तुम्हारी शक्ल नहीं भूली थी। मैंने तय कर लिया था कि मैं तुमसे अपना बच्चा छीन कर भाग जाऊंगी, मगर जब तुमने ये बताया कि तुम्हारे अलावा ये किसी के हाथ से कुछ नहीं खाता पीता, तो मैं फिर अपने इरादा बदल लिया। मुझे अपने बच्चे की ज़िंदगी से ज़्यादा कुछ भी प्यारा नहीं था। मैं श्रुति की बातें सुनकर दंग रह गई। इस बेचारी ने छोटी सी उम्र में क्या कुछ नहीं देखा था। मैंने आगे क्या करना है मैंने मन में तय कर दिया था। अगले दिन ही मैं उस मालिक के ऑफिस की तलाश करना शुरू कर दी। मुझे ऑफिस ढूंढने में इतनी ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी थी जितनी मेहनत मुझे ऑफिस में दाखिल होने के लिए करनी पड़ी। एक भिखारी को कौन ऑफिस में घुसने देता। फिर एक दिन सुबह सवेरे ही मैं ऑफिस के बाहर जाकर खड़ी हो गई। मुझे मालूम था कि जो भी सबसे बड़ी गाड़ी ऑफिस में आएगी वही सेठ की होगी और मेरा तीर निशाने पर लगा। अब मुझे वही करना था जो मैंने सोच रखा था। मालिक अपनी गाड़ी से निकला। मैं चिल्ला उठी, मैं आपकी पत्नी श्रुति का पता जानती हूँ। सेठ जी के बढ़ते कदम रुक गए थे। वो तुरंत मेरे पास आ गया और मुझसे पूछा, क्या तुम जानते हो श्रुति के बारे में? मैंने कहा, जी सेठ। सेठ बिना सोचे समझे मेरे साथ चल पड़ा। श्रुति झोपड़ी के बाहर ही खड़ी थी। वो अपने मालिक को देखकर रोते हुए उनकी तरफ भागी। सेठ भी जल्दी से आगे बढ़ा था। श्रुति बहुत देर तक रोती रही।
सेठ बोला, श्रुति तुम मुझे छोड़कर अपने आशिक के साथ क्यों भाग गई थी? तुम्हें तलाक चाहिए था तो मुझे बता देती। पर श्रुति और ज़ोर ज़ोर से रोने लगी और उसने रोते रोते सारी हकीकत बता दी। सारी कहानी सुनकर सेठ जी की आंखों में आंसू आ गए। मैंने श्रुति का बेटा श्रुति की गोद में दे दिया और जब श्रुति ने अपना बच्चा सेठ जी के सामने किया तो अपने बच्चे को देखकर सेठ जी के चेहरे पर दर्द उभर आया, लेकिन फिर उन्होंने अपने बेटे को गोद में उठा लिया और अपने बेटे को चूमकर रोते रहे। फिर सेठ जी और श्रुति अपने बच्चे को अपने साथ ले गए। मैं अकेली रह गई। मैं अपने भाग्येश को याद करके रोती रहती। मेरा दिल किसी चीज़ में नहीं लगता था। रोते रोते एक हफ्ता गुजर चुका था। जब सेठ और श्रुति बड़ी सी गाड़ी में बैठकर अपनी माँ को लेने के लिए आए तो श्रुति ने बताया कि मालकिन ने खुद ही मालिक को तलाक दे दिया है। श्रुति ने मेरा शुक्रिया अदा किया कि आपकी वजह से मेरा घर बस गया। उसका पति मेरे पास आया और कहने लगा, इतने दिन तक मेरे बच्चे का ध्यान रखा, मेरी पत्नी श्रुति मुझे मिलवा दी, इसलिए मैं तुम्हारा धन्यवाद करता हूँ। फिर उन्होंने एक नोट से भरा बैग मेरे हाथों में थमा दिया। कहने लगे, ये छोटा सा तोहफा है तुम्हारे लिए, इसे स्वीकार कर लो। पैसे से भरे बैग को देखकर मैं दंग रह गई। मेरा भाग्य तो सच में हमारा भाग्य बदल गया था। मैंने भीख मांगना छोड़ दिया। हमने उस पैसे से छोटा सा घर खरीद लिया और अपने पति को एक बिजनेस करवा दिया। मैं कभी-कभी भाग्येश से मिलने चली जाती हूँ। सेठ जी ने भाग्येश का इलाज करवाना शुरू कर दिया है। डॉक्टर ने विश्वास दिलाया है कि कुछ सर्जरी होने के बाद भाग्येश एकदम नॉर्मल हो जाएगा। मैं अब तक भाग्येश को नहीं भूली हूँ। मैं थोड़े-थोड़े दिनों बाद उससे मिलने जाती रहती हूँ। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको ये कहानी अच्छी लगी हो। कहानी अच्छी लगने पर लाइक और शेयर ज़रूर करें और ऐसी कई दिलचस्प kahaniyan सुनने के लिए आपकी कहानी सुनो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।